हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में दोस्तों हम पढ़ेंगे इंडियन पॉलिटी का एक महत्वपूर्ण टॉपिक पढ़ेंगे जिसका नाम है अनुच्छेद और अनुसूचियां। दोस्तों इस टॉपिक से जितने भी प्रश्न रेलवे के एग्जाम में पूछे जा चुके हैं आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं यहाँ पे पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है दोस्तों, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची भारतीय संविधान की किस अनुसूची में जो है शामिल है? तो दोस्तों संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची जो है ये सातवीं अनुसूची में जो है शामिल हैं। इसकी व्याख्या पढ़ लेते हैं दोस्तों। दसवीं अनुसूची में दोस्तों किसका उल्लेख है? दल बदल प्रणाली का उल्लेख है। सातवीं अनुसूची में संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची का उल्लेख है। आठवीं अनुसूची दोस्तों राजभाषा से संबंधित है और बारहवीं अनुसूची शहरी स्थानीय स्वशासन से संबंधित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान की निम्न में से किस अनुसूची में बाईस भाषाओं का उल्लेख है? तो दोस्तों किस अनुसूची में बाईस भाषाओं का उल्लेख है? आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाओं का उल्लेख है। इसकी व्याख्या पढ़ लेते हैं। आठवीं अनुसूची में भारत की बाईस भाषाओं का उल्लेख किया गया है। मूल रूप से आठवीं अनुसूची में चौदह भाषाएं थीं। उन्नीस सौ सड़सठ इक्कीसवें संविधान संशोधन में सिंधी को, उन्नीस सौ बानवे में इकहत्तरवें संविधान संशोधन में कोंकणी, मणिपुरी तथा नेपाली और सन दो हज़ार तीन में बानवे संविधान संशोधन में मैथिली, संथाली, डोगरी और बोडो को आठवीं अनुसूची में जो है शामिल किया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान के अनुच्छेदों को कितने भागों में समूहबद्ध किया गया है? तो दोस्तों भारतीय संविधान के अनुच्छेदों को जो है बाईस भागों में जो है समूहबद्ध किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान में कितने भाग और कितनी अनुसूचियां हैं? दोस्तों हम जानते हैं कि भारतीय संविधान में बाईस भाग होते हैं और अनुसूचियां कितनी होती हैं? बारह अनुसूचियां होती हैं। तो बाईस और बारह देखते हैं दोस्तों किस ऑप्शन में है, किसी भी ऑप्शन में नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिएगा ऑप्शन बी सही होगा। कैसे, ध्यान से देखिएगा। भारतीय संविधान में कुल बाईस भाग थे, लेकिन बाद में संशोधनों के द्वारा तीन नए भागों को सम्मिलित किया गया, जिससे वर्तमान में पच्चीस भाग और बारह अनुसूचियां हो गई। हालांकि अभी भी संविधान में कुल बाईस भाग ही हैं, किंतु जब उपभागों को जोड़ा जाता है तो पच्चीस भाग हो जाते हैं। तो पच्चीस भाग और बारह अनुसूची इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, अप्रैल दो हज़ार बाईस तक प्राप्त जानकारी के अनुसार भारतीय संविधान में बारह अनुसूचियों के साथ डैश कितने अनुच्छेद हैं? तो दोस्तों बारह अनुसूचियों के साथ कितने अनुच्छेद हैं? चार सौ अड़तालीस जो है अनुच्छेद हैं। इसकी व्याख्या पढ़ लेते हैं। भारतीय संविधान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, बाईस भाग और आठ अनुसूचियां हैं। वर्तमान में संविधान में चार सौ अड़तालीस अनुच्छेद, बाईस भाग और बारह अनुसूचियां हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, संविधान में केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों के विभाजन को किस सूची के रूप में दर्शाया गया है? तो दोस्तों संविधान में केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों के विभाजन को जो है वो तीसरी सूचियों के रूप में दर्शाया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, अगला प्रश्न है दोस्तों, अनुच्छेद दो सौ उन्यासी ए इनमें से किस संवैधानिक निकाय से संबंधित है? तो दोस्तों अनुच्छेद दो सौ उन्यासी ए जो है वस्तु एवं सेवा कर परिषद से संबंधित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस विशेषता के अनुसार भारत की जनता को अपने प्रतिनिधित्व के निर्वाचन में प्रत्यक्ष भूमिका है? तो दोस्तों सरकार का संसदीय स्वरूप के अनुसार। अगला प्रश्न देखते हैं, 30 जून 2022 तक भारतीय संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? तो दोस्तों 30 जून 2022 तक भारतीय संविधान में कुल 12 अनुसूचियां हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, इनमें से कौन सा अनुच्छेद भारतीय संसद को जातियों, उपजातियों एवं जनजातियों की अनुसूचित जातियों की सूची में शामिल करने और उससे बाहर करने की शक्ति प्रदान करता है? तो दोस्तों अनुच्छेद 341 में। अगला प्रश्न देखते हैं, संसद के पास भारतीय संविधान की अनुसूची सात की सूची दो में शामिल विषयों पर कानून बनाने की शक्ति नहीं है। निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा इस सामान्य नियम का एक अपवाद है? तो दोस्तों इसका कौन सा अपवाद है? ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। यदि राज्यसभा इस आशय का प्रस्ताव पारित करती है, यही जो है अपवाद है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारतीय संविधान का अनुच्छेद बहत्तर निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो दोस्तों अनुच्छेद बहत्तर जो है वो राष्ट्रपति की क्षमा करने की शक्ति से संबंधित है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति मृत्युदंड की सजा पाए हुए व्यक्ति को क्षमा, फांसी, स्थगन या सजा में कमी कर सकता है? तो दोस्तों अनुच्छेद बहत्तर के तहत। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा विषय समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है? तो दोस्तों वन जो है, वन जो है वह समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान में शिक्षा को किस सूची में शामिल किया गया है? तो दोस्तों भारतीय संविधान में शिक्षा को जो है समवर्ती सूची में शामिल किया गया है। अगला प्रश्न है, शिक्षा को भारतीय संविधान में किस सूची के अंतर्गत रखा गया है? शिक्षा को भारतीय संविधान में समवर्ती सूची के अंतर्गत रखा गया है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 21 इनमें से किस विकल्प से संबंधित है? तो दोस्तों अनुच्छेद 21 किससे संबंधित है? अनुच्छेद 21 दोस्तों व्यक्तिगत स्वतंत्रता से संबंधित है। अगला प्रश्न है, जीने का अधिकार, राइट टू लाइफ, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत प्रदान किया जाता है? तो दोस्तों जीने का अधिकार का वर्णन जो है किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 21 में है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 के ए में निम्नलिखित में से किस अधिनियम का उल्लेख किया गया है? तो दोस्तों अनुच्छेद 21 के ए में शिक्षा के अधिकार का वर्णन किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत के संविधान में निम्न में से किस अनुच्छेद में शिक्षा के अधिकार की व्याख्या किया गया है? तो दोस्तों शिक्षा के अधिकार का व्याख्या जो है किस अनुच्छेद में किया गया है? अनुच्छेद 21 के ए में किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, संविधान के अनुसार किस अनुच्छेद के तहत जीवन की सुरक्षा और व्यक्तित्व स्वाधीनता प्रदान की गई है? तो दोस्तों अनुच्छेद 21 के तहत जीवन की सुरक्षा और व्यक्तिगत स्वाधीनता प्रदान की गई है। अगला प्रश्न देखते हैं, जीवन के अधिकार को भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में शामिल किया गया है? तो दोस्तों जीवन के अधिकार को भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 में शामिल किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में जीने के अधिकार से संबंधित है? तो दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जीने का जो अधिकार का अनुच्छेद है ये जो है एग्जाम में कई बार पूछा जा रहा है। तो जीने का अधिकार का वर्णन दोस्तों किसमें है? अनुच्छेद 21 में है। अगला प्रश्न है दोस्तों, आपातकाल के समय किस अनुच्छेद को निलंबित नहीं किया जा सकता? तो दोस्तों आपातकाल के समय अनुच्छेद 20 और अनुच्छेद 21 को जो है निलंबित नहीं किया जा सकता। अगला प्रश्न देखते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत आत्म संप्रांत स्वयं के विरुद्ध अध्यारोपण साक्ष्य प्रबंधित है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा अनुच्छेद 20 के तहत। अगला प्रश्न देखते हैं, अनुच्छेद 370 के मुख्य मसौदादार कौन थे? तो दोस्तों अनुच्छेद 370 के मुख्य मसौदाकार कौन थे? एन गोपाल स्वामी अयंगर थे। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में कर्मचारी के लिए निर्वाह मजदूरी आदि का प्रावधान निर्दिष्ट किया गया है? तो दोस्तों अनुच्छेद तिरालीस में, अनुच्छेद तिरालीस में कर्मचारी के लिए निर्वाह मजदूरी आदि का प्रावधान जो है निर्दिष्ट किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देने पर राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों को निर्धारित करता है? तो दोस्तों अनुच्छेद इक्यावन के तहत। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के भाग चार का अनुच्छेद तिरालीस बी किससे संबंधित है? भारतीय संविधान के भाग चार का अनुच्छेद तिरालीस बी जो है दोस्तों वह सहकारी समितियों से संबंधित है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान के किन दो अनुच्छेदों में न्यायिक समीक्षा की शक्ति को सर्वाधिक स्पष्ट रूप से व्यक्त करने के लिए कहा गया है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा अनुच्छेद बत्तीस और अनुच्छेद दो सौ छब्बीस में। अगला प्रश्न देखते हैं, किस अनुच्छेद के तहत भारत के उच्च न्यायालय रीट जारी कर सकता है? तो दोस्तों अनुच्छेद 226 के तहत भारत के उच्च न्यायालय जो है रीट या आदेश जारी कर सकते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान का इनमें से कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के कार्यकाल से संबंधित है? तो दोस्तों राष्ट्रपति के कार्यकाल का उल्लेख जो है अनुच्छेद छप्पन में है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 280 इसमें से किससे संबंधित है? तो दोस्तों अनुच्छेद 280 जो है वो वित्त आयोग से संबंधित है। अगला प्रश्न है, इनमें से किस राज्य को अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर ए के तहत विशेष दर्जा प्रदान किया गया है? तो दोस्तों नागालैंड को अनुच्छेद 371 के तहत विशेष दर्जा प्रदान किया गया है। इसकी व्याख्या पढ़ लेते हैं दोस्तों। अनुच्छेद 371 के तहत महाराष्ट्र तथा गुजरात राज्यों के लिए विशेष प्रावधान किया गया है। और दोस्तों अनुच्छेद 371 के ए में नागालैंड राज्य के लिए विशेष प्रावधान है। अनुच्छेद 371 के बी में असम राज्य के लिए विशेष प्रावधान है। अनुच्छेद 371 के सी में मणिपुर राज्य के लिए विशेष प्रावधान है। और अनुच्छेद 371 के डी में आंध्र प्रदेश तथा तेलंगाना राज्य के लिए विशेष प्रावधान है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान के इनमें से किस अनुच्छेद में नए राज्यों के गठन, सीमाओं के फेरबदल आदि से संबंधित वर्डिंग किया गया है? तो दोस्तों अनुच्छेद तीन में जो है, अनुच्छेद तीन में राज्यों के गठन, सीमाओं के फेरबदल से संबंधित है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारतीय संविधान की छठवीं अनुसूची द्वारा शासित नहीं है? तो दोस्तों कौन सा ऐसा राज्य है जो छठवीं अनुसूची द्वारा शासित नहीं है? तो वो राज्य है अरुणाचल प्रदेश है। अगला प्रश्न देखते हैं, चौवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर ने भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद को प्रभावित किया था? तो दोस्तों चौवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर ने भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ एक को प्रभावित किया था। प्रश्न है, राज्य सूची में स्थानीय महत्व के विशेष शामिल होते हैं, इनमें से कौन सा राज्य सूची के अंतर्गत आता है? तो दोस्तों राज्य सूची के अंतर्गत कौन आता है? सार्वजनिक स्वास्थ्य और स्वच्छता, यह राज्य सूची के अंतर्गत आता है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान के निम्न में से कौन से अनुच्छेद में मनी बिल को परिभाषित किया गया है? तो दोस्तों मनी बिल का उल्लेख जो है किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 110 में है। मनी बिल का उल्लेख जो है अनुच्छेद 110 में है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों के अंतर्गत समानता के अधिकार का उल्लेख किया गया है? तो दोस्तों समानता का के अधिकार का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 14 से 18 में। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 17 किससे संबंधित है? तो दोस्तों अनुच्छेद 17 जो है वो अस्पृश्यता का उन्मूलन से संबंधित है। अगला प्रश्न देखते हैं, संविधान की निम्न अनुच्छेद में कौन सा हमें समानता का अधिकार देता है? तो दोस्तों समानता का अधिकार अनुच्छेद 14 से 18 देता है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 17 में इनमें से किस पर जोर दिया गया है? तो दोस्तों अनुच्छेद 17 में जो है किसका उल्लेख है? अस्पृश्यता की प्रथा के उन्मूलन पर जो है जोर दिया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में समानता की अवधारणा को परिभाषित किया गया है? तो दोस्तों समानता की अवधारणा को अनुच्छेद 14 में जो है परिभाषित किया गया है। अगला प्रश्न है, अक्टूबर 2020 तक प्राप्त जानकारी के अनुसार भारतीय संविधान में कुल कितने अनुच्छेद हैं? तो दोस्तों 448 अनुच्छेद हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के प्रारंभ के समय इसे डैश अध्यायों में विभाजित किया गया था। तो दोस्तों भारतीय संविधान के प्रारंभ के समय इसे जो है 22 अध्याय में जो है विभाजित किया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत के संविधान के लागू होने के समय इसमें मूलतः कुल कितने अनुच्छेद थे? तो दोस्तों भारत के संविधान के लागू होने के समय मूलतः तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अल्पसंख्यकों के हितों की रक्षा से संबंधित है? तो दोस्तों अनुच्छेद उनतीस जो है वह अल्पसंख्यकों के हितों की रक्षा से संबंधित है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान का अनुच्छेद उनतीस निम्नलिखित में से कौन से अधिकार प्रदान करता है? तो दोस्तों अनुच्छेद उनतीस जो है यह अल्पसंख्यकों के हितों की सुरक्षा से संबंधित है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में यह निर्दिष्ट किया गया है कि राज्य ग्राम पंचायतों का गठन करने के लिए कदम उठाएगा? तो दोस्तों ग्राम पंचायतों का जो गठन है उसका उल्लेख किसमें है? अनुच्छेद चालीस में है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद उपाधियों के अंत को सुनिश्चित करता है? तो दोस्तों उपाधियों के अंत को सुनिश्चित करता है अनुच्छेद अठारह करता है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में पंचायतों और स्थानीय निकाय शासन से संबंधित प्रावधान शामिल हैं? तो दोस्तों अनुच्छेद दो सौ तिरालीस में पंचायतों और स्थानीय निकाय शासन से संबंधित प्रावधान शामिल किए गए हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, संविधान के इनमें से किस अनुच्छेद में केंद्रीय बजट को वार्षिक वित्तीय विवरण के रूप में संदर्भित किया गया है? तो दोस्तों अनुच्छेद 112 में केंद्रीय बजट को वार्षिक वित्तीय विवरण के रूप में संदर्भित किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में यह प्रावधान किया गया है कि राष्ट्रपति के आदेश द्वारा एक अंतरजातीय परिषद का गठन किया जा सकता है? तो दोस्तों अंतरजातीय परिषद का गठन राष्ट्रपति के आदेश द्वारा अनुच्छेद दो के तहत किया जा सकता है। अगला प्रश्न है, वित्तीय आपातकाल संबंधी प्रावधानों का उल्लेख भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से कौन से अनुच्छेद में है? तो दोस्तों वित्तीय आपातकाल का उल्लेख जो है अनुच्छेद 360 में है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ किससे संबंधित है? भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ जो है वह संविधान के संशोधन से संबंधित है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद का भाग 20 संविधान और उसकी प्रक्रियाओं में संशोधन करने के लिए संसद की शक्तियों को संबोधित करता है? तो दोस्तों अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, अक्टूबर 2020 तक प्राप्त जानकारी के अनुसार भारत के संविधान में कितने भाग हैं? तो दोस्तों भारत के संविधान में कुल 22 भाग हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित भारतीय संविधान के अनुच्छेदों में से कौन से अनुच्छेद में राज्यों के विधान परिषदों के गठन के लिए प्रावधान किया गया है? तो दोस्तों राज्यों के विधान परिषदों के गठन का उल्लेख जो है अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर में किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत भारत का उच्चतम न्यायालय मौलिक अधिकारों के प्रवर्तन के लिए रिट जारी कर सकता है? अनुच्छेद बत्तीस के तहत। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राज्य को भारतीय संविधान के भाग 21 जिसमें अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर शामिल हैं, जिसमें कुछ राज्यों को अस्थायी परिवर्तित विशिष्ट स्थिति प्रदान करने संबंधी प्रावधान किए गए हैं, के तहत विशेष दर्जा प्रदान नहीं किया गया था? तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश को जो है विशेष दर्जा प्रदान नहीं किया गया था।
अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान की दूसरी अनुसूची इनमें से किससे संबंधित है? तो दोस्तों दूसरी अनुसूची जो है किससे संबंधित है? राष्ट्रपति, राज्यपाल, मुख्य न्यायाधीशों, उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन से संबंधित है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में संसद के विश्रांति काल के दौरान राष्ट्रपति को अध्यादेश लाने की शक्ति प्रदान की गई है? तो दोस्तों राष्ट्रपति जो है अध्यादेश जारी कर सकता है किस अनुच्छेद के तहत? अनुच्छेद 123 के तहत। तो निम्नलिखित में से भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद शोषण के विरुद्ध अधिकार प्रदान करता है? तो दोस्तों शोषण के विरुद्ध अधिकार प्रदान करता है अनुच्छेद 23 प्रदान करता है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में अनुच्छेद 35 ए किस वर्ष जोड़ा गया था? तो दोस्तों भारतीय संविधान में अनुच्छेद 35 ए जो है वह उन्नीस सौ चौवन में जोड़ा गया था। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत सार्वजनिक नियोजन के मामलों में अवसरों की समानता की गारंटी प्रदान की गई है? तो दोस्तों अनुच्छेद 16 में। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद सार्वजनिक रोजगार में समान अवसर का अधिकार प्रदान करता है? तो दोस्तों अनुच्छेद 16 में जो है, अनुच्छेद 16 में सार्वजनिक रोजगार में समान अवसर का अधिकार प्रदान करता है। भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के संबंध में कुछ अधिकारों के संरक्षण की गारंटी देता है? तो दोस्तों अनुच्छेद उन्नीस जो है वह अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के संबंध में कुछ अधिकारों के संरक्षण की गारंटी देता है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक से संबंधित प्रावधान किया गया है? तो दोस्तों अनुच्छेद 108 में। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान की किस अनुसूची में राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों और उनके अधिक्षेत्रों की सूची जो है शामिल है? तो दोस्तों अनुसूची पहली में। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति किसी राज्य की संवैधानिक प्रणाली के विफल होने की दशा में उस राज्य का शासन जो है संभाल सकता है? तो दोस्तों अनुच्छेद 356 के तहत है। इसकी व्याख्या पढ़ लेते हैं दोस्तों। आपातकाल से संबंधित उपबंध भारतीय संविधान के भाग 18 में अनुच्छेद तीन सौ बावन से 360 के अंतर्गत उल्लिखित हैं। मंत्रिपरिषद के परामर्श से राष्ट्रपति तीन प्रकार से आपात जो है लागू कर सकता है। पहला क्या है? राष्ट्रीय आपात जो है अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत लगाया जा सकता है। राष्ट्रपति शासन अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में है और वित्तीय आपात का उल्लेख अनुच्छेद 360 में है। अगला प्रश्न देखते हैं, अनुच्छेद 336 में कुछ सेवाओं के लिए किस समुदाय को विशेष प्रावधान मिलता है? तो दोस्तों एंग्लो इंडियन समुदाय को जो है विशेष प्रावधान मिलता है। अगला प्रश्न है, जीवन एवं व्यक्तिगत स्वतंत्रता के संरक्षण को भारत के संविधान के डैश अनुच्छेद के अंतर्गत शामिल किया गया है। तो दोस्तों जीवन एवं व्यक्तिगत स्वतंत्रता के संरक्षण को भारत के संविधान के 21 अनुच्छेद के अंतर्गत शामिल किया गया है। इसकी व्याख्या पढ़ लेते हैं दोस्तों।
अनुच्छेद 21 में किसका वर्णन है? बोलने की स्वतंत्रता का वर्णन है। अनुच्छेद 22 में कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निवारक निरोध कानून का उल्लेख है। अनुच्छेद 20 में अपराध के लिए दोष सिद्ध के संबंध में संरक्षण से संबंधित है। अगला प्रश्न देखते हैं, संविधान के अनुच्छेद 78 में निम्नलिखित में से किसका वर्णन किया गया है? तो दोस्तों अनुच्छेद 78 में जो है प्रधानमंत्री को अवगत करवाने के कर्तव्य से संबंधित है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस भाग के अंतर्गत अनुच्छेद 36 से इक्यावन सूचीबद्ध किए गए हैं? तो दोस्तों भारतीय संविधान के राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के भाग के अंतर्गत अनुच्छेद 36 से इक्यावन जो है सूचीबद्ध किए गए हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद उपराष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित है? तो दोस्तों अनुच्छेद जो छाछठ है वह उपराष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन अनुच्छेद मानव के यातायात एवं बलात्श्रम के रोकथाम से संबंधित है? तो दोस्तों अनुच्छेद तेईस, इसकी व्याख्या पढ़ लेते हैं दोस्तों। अनुच्छेद तेईस जो है मानव के दुर्व्यापार, बेगार और सभी प्रकार के बलात्श्रम को निषेध करता है। यह अधिकार नागरिक और गैर नागरिक दोनों के लिए उपलब्ध हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संघ की आधिकारिक भाषाओं का उल्लेख भारत के संविधान की किस अनुसूची में किया गया है? तो दोस्तों भारतीय संघ की आधिकारिक भाषाओं का उल्लेख जो है भारत के संविधान के आठवीं अनुसूची में किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान की दसवीं अनुसूची निम्नलिखित में से किसके बारे में है? तो दोस्तों दसवीं अनुसूची जो है दल बदल विरोधी से संबंधित है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रीय ध्वज फहराने का अधिकार है? तो दोस्तों राष्ट्रीय ध्वज फहराने का अधिकार अनुच्छेद उन्नीस के एक में है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किस अनुच्छेद में यह उल्लेख है कि मुख्यमंत्री राज्यपाल द्वारा जो है नियुक्त किया जाएगा? तो दोस्तों ऐसा कौन सा अनुच्छेद है कि मुख्यमंत्री जो है राज्यपाल द्वारा नियुक्त किया जाएगा? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा अनुच्छेद एक सौ चौंसठ के तहत। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य संविधान की छठी अनुसूची का पालन नहीं करता जो जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन एवं नियंत्रण से संबंधित है? तो दोस्तों नागालैंड राज्य जो है वो संविधान की छठी अनुसूची का पालन नहीं करता है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत का संविधान लोकसभा के आकार को सीमित या सीमांकन करता है, जिसके तहत कितने निर्वाचित सदस्य तथा कितने सदस्य एंग्लो इंडियन समुदाय का प्रतिनिधित्व करते हैं, जिन्हें भारत के राष्ट्रपति द्वारा नामांकित किया जाता है। तो दोस्तों 550 निर्वाचित सदस्य होते हैं और दो सदस्य जो है एंग्लो इंडियन समुदाय के होते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, हमारे संविधान का कौन सा अनुच्छेद यह कहता है कि सदन में वोटों की समतुल्यता की स्थिति में स्पीकर के पास अंतिम कास्टिंग मत होगा? तो दोस्तों अनुच्छेद 100 के तहत। अगला प्रश्न दोस्तों, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 112 के तहत तैयार वार्षिक वित्तीय विवरण को डैश कहा जाता है। तो दोस्तों भारतीय संविधान के अनुच्छेद 112 के तहत तैयार वित्तीय विवरण को क्या कहा जाता है? बजट कहा जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत के राज्य एवं संघ शासित प्रदेशों का संविधान के किस अनुसूची में उल्लेख है? तो दोस्तों भारत के राज्य एवं संघ शासित प्रदेशों का संविधान के पहली अनुसूची में जो है उल्लेख है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में अनुच्छेद और अनुसूची से संबंधित जितने भी प्रश्न रेलवे में पूछे गए थे सभी प्रश्नों को दोस्तों हमने डिस्कस किया है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।